तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 44 में हमसे क्या पूछा गया है। The filament of a lamp is 80 centimetre from a screen and a converging lens forms an image of it on a screen magnified 3 times. Find the distance of the lens from the filament and the focal length of the lens. इसका मतलब यहाँ पे क्या है, जो लैम्प का फिलामेंट है, जो स्क्रीन जहाँ पे इसकी इमेज बन रही है, उन दोनों की दूरी हमारे यहाँ पे क्या है 80 सेंटीमीटर है और लेंस हमारे यहाँ पे क्या है कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। और मैग्निफिकेशन हमें यहाँ पे कितना दे रखा है, 3 टाइम्स दे रखा है। और हमें यहाँ पे बताना क्या है, हमें यहाँ पे लेंस से दूरी बतानी है किसकी, यहाँ पे ऑब्जेक्ट की, और हमें यहाँ पे क्या बताना है, focal length of the lens बताना है। तो करते हैं यहाँ पे इसको सॉल्व। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे जो फिलामेंट ऑफ ए लैम्प जो 80 सेंटीमीटर दे रखा है वो एक्चुअली में है क्या, वो एक्चुअली में डिस्टेंस ऑफ यहाँ पे क्या इमेज एंड ऑब्जेक्ट है। क्या है हमारा यहाँ पे ऑब्जेक्ट प्लस इमेज की दूरी है। तो टी हमारे यहाँ पे क्या होगा, माइनस का 80 सेंटीमीटर। माइनस का हम यहाँ पे इसलिए लेंगे क्योंकि जो हमारे यहाँ पे लैंप है वो हमारे यहाँ पे क्या है left side of the convex lens है, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको नेगेटिव का ले रखा है। और हमें यहाँ पे मैग्निफिकेशन कितना रखा है, मैग्निफिकेशन हमें यहाँ पे दे रखा है 3 दे रखा है यहाँ पे। तो हम आगे इसको यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, m equal to V upon U होता है। मैग्निफिकेशन हमें यहाँ पे 3 दे रखा है तो 3 equal to V upon U and जो हमारे यहाँ पे वी है वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री यू हो जाएगा। और इसको मैं यहाँ पे मान लेता हूँ इक्वेशन फर्स्ट। तो ये वाली वैल्यू हमें क्या करना है, इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देनी है। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं put the value, put the value in equation first. तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, टी हमें यहाँ पे माइनस का 80 दे रखा था और इक्वल टू यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, u प्लस थ्री यू। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, माइनस का 80 equal to four U and U equal to minus का 80 डिवाइडेड बाई 4, बचा कितना हमारे यहाँ पे 20 सेंटीमीटर। इसका मतलब जो हमारे यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो हमारे यहाँ पे कितनी हो जाएगी, माइनस का 20 सेंटीमीटर हो जाएगी। हमें यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पता चल गई, हमें यहाँ पे इमेज डिस्टेंस पता चल गई। तो अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, फोकल लेंथ आसानी से निकाल सकते हैं। तो यू की वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, v equal to three multiply twenty equal to यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारा 60 सेंटीमीटर। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, फोकल लेंथ निकाल लेना है यूजिंग लेंस फार्मूला। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ using lens formula, using lens formula. तो लेंस फार्मूला हमारे यहाँ पे क्या है, वन अपॉन वी माइनस का one upon U equal to one upon F. तो वी हमारे यहाँ पे क्या है, image distance one upon sixty minus का वन अपॉन यू, तो माइनस माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस का वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं प्लस का one upon twenty equal to one upon F. LCM हमारे यहाँ पे 60 आएगा, वन प्लस टू थ्री जा sixty equal to one upon F, four upon sixty, four one जा फोर एंड यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा equal to one upon F. तो एफ हमारे यहाँ पे क्या आ गया, पॉजिटिव का 15 सेंटीमीटर। तो फोकल लेंथ हमारे यहाँ पे कितना निकल गया, एफ इक्वल टू प्लस का 15 सेंटीमीटर। तो होप आपको ये वाला आंसर भी यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।